चलिए बच्चों देखिए स्टार्ट करते हैं क्वेश्चन नंबर 11 और पढ़ते हैं इसको क्या कह रहा है हमसे। क्वेश्चन नंबर 11 हमें दिया है, एक वर्ड प्रॉब्लम है ये भी, और quadratic equation का फॉर्म, मतलब quadratic equation से ही रिलेटेड क्वेश्चन है, chapter number 4 quadratic equation. और पढ़ेंगे इसको और समझाएँगे। और पहले हम क्या करेंगे, एक इक्वेशन बनाएँगे सबसे पहले। तो इक्वेशन बनाने के लिए पढ़ते हैं क्वेश्चन को। Rohan's mother is 26 year older than him, मतलब रोहन की माँ उससे 26 साल बड़ी है, ये कह रहा है। The product of their age in years 3 years from now will be 360, मतलब अब से 3 साल बाद इन दोनों की एज का प्रोडक्ट 360 होगा। बताओ, मतलब क्वेश्चन देख रहे हो कितना घुमाया हुआ है, मतलब अब से 3 साल बाद, अभी नहीं, प्रेजेंट एज नहीं, प्रेजेंट एज देखो रोहन की मान लेंगे हम एक्स, क्योंकि रोहन की एज हमें नहीं पता, तो रोहन की एज क्या मान लेंगे हम, एक्स मान लेंगे। और रोहन की मदर की एज कितनी हो जाएगी प्रेजेंट एज, 26 साल वो बड़ी है, तो एक्स प्लस 26 ईयर हो जाएगी। अब उसके बाद 3 इयर्स नाउ फ्रॉम नाउ, मतलब अब से 3 साल बाद, अब से 3 साल बाद क्या होगा उन दोनों की एज, भाई रोहन हमारा कितना है, एक्स ईयर्स का है, तो 3 साल बाद कितने साल का हो जाएगा, एक्स प्लस 3 ईयर्स का हो जाएगा। उसकी माँ कितनी है, एक्स प्लस 26, वो भी 3 ईयर्स बाद कितनी हो जाएगी, x plus 26 plus 3, that means x plus 29, x plus 29 years की हो जाएगी। उसके बाद पढ़ते हैं, we would like to find Rohan's present age, हमें रोहन की प्रेजेंट एज वर्तमान आयु बतानी है, and represent the following situation in the form of quadratic equation. और इस फॉर्म को, इस सिचुएशन को जो हमारी वर्ड प्रॉब्लम दे रखी है, इस वर्ड प्रॉब्लम को हमें क्या करना है, रिप्रेजेंटेशन करना है किसके ऊपर, एक quadratic equation के ऊपर, मतलब quadratic equation के फॉर्म में हमें रिप्रेजेंट करके दिखाना है। ठीक है, देखो कैसे करेंगे सॉल्यूशन, बहुत अच्छा है, एज रिलेटेड एक आपको वर्ड प्रॉब्लम दी गई है। तो हमें यहाँ पे देखो ऑप्शन में दिख रहा है सिर्फ एक quadratic equation, बट हम यहाँ पे दोनों चीजें करेंगे, प्रेजेंट एज निकालेंगे दोनों की, क्योंकि क्वेश्चन देखो क्या है, एग्जाम में कैसे भी पूछा जा सकता है, जरूरी नहीं है बिल्कुल एज इट इज आपको दे दिया जाए, है ना। और अगर उसने ये लाइन नहीं लिखी, represent the following situation in the form of quadratic equation, तो आप क्या करेंगे, तो फिर हमें फॉर्म नहीं करनी है, हमें पूरा सॉल्यूशन करना है। अब यहाँ पे लिख दिया इसने would like to find the Rohan's present age, और वो वहाँ पे दे सकता है आपको एग्जाम में क्या कि भाई रोहन की प्रेजेंट एज बताइए as well as his mother's age, और उसकी मदर की एज भी बताइए। तब आप क्या करेंगे, तब ये मत कहना कि सर आपने तो हमें नहीं बताया था मदर एज कैसे निकालनी है, तो भैया देख लो आप कैसे करेंगे। ठीक है, दोनों दोनों तरीके सब बता देंगे जो दे रखा है क्वेश्चन में, कुछ नहीं छोड़ेंगे। तो रोहन प्रेजेंट एज, रोहन प्रेजेंट एज, रोहन की वर्तमान आयु कितनी मान लेते हैं हम, एक्स मान लेते हैं कि मान लिया कि रोहन की वर्तमान आयु कितनी है, एक्स है, x years old. Then his mother, his mother, mother's age, और मदर्स की एज क्या होगी भाई, एक्स प्लस ट्वेंटी सिक्स, उससे छब्बीस साल उम्र में बड़ी है वो, तो छब्बीस साल ज्यादा कर देंगे, है ना। अब three years from now, three years मतलब अब से तीन साल बाद, थ्री इयर्स फ्रॉम नाउ, अब से तीन साल बाद, अब से तीन साल बाद उनकी एज का प्रोडक्ट तीन सौ साठ है। अब से तीन साल बाद उनकी एज का जो प्रोडक्ट है वो तीन सौ साठ है। ती-, प्रोडक्ट का मतलब गुणन, गुणन मतलब गुणनखंड, गुणनखंड नहीं सॉरी फैक्टर हो गया वो तो, गुणन मतलब आपस में गुणा, गुणा। तो देखो थ्री इयर्स फ्रॉम नाउ, तो after three years the age of present, the after three years the age of Rohan, Rohan's age, Rohan age, तो रोहन की एज क्या होगी भाई, पहले एज थी उसकी कितनी, एक्स ईयर्स, अब कितनी हो जाएगी, अब हो जाएगी भैया एक्स प्लस तीन, ठीक है बेटा, एक्स प्लस तीन हो जाएगी। अब रोहन की एज तीन एक्स प्लस तीन है तो उसकी मदर की एज कितनी हो जाएगी भाई, अब से तीन साल बाद मदर्स एज, तो मदर्स एज कितनी थी वर्तमान आयु, एक्स प्लस छब्बीस थी, उसमें तीन साल और जोड़ दीजिए तो एक्स प्लस ट्वेंटी नाइन ईयर्स हो जाएगी, एक्स प्लस ट्वेंटी नाइन ईयर्स हो जाएगी। भाई रोहन की ये एज आ गई और इनकी ये एज आ गई, ठीक है। अब बात करते हैं according to question, according to question, question अनुसार, देखो प्रश्न अनुसार बात करते हैं कि प्रश्न में क्या दे रखा था। प्रश्न में हमें दिया था कि x प्लस तीन और x प्लस उनतीस ट्वेंटी नाइन बराबर, इन दोनों का प्रोडक्ट, इन दोनों का गुणा किसके बराबर है, तीन सौ साठ के बराबर है। यही तो दिया है प्रश्न में, है ना। चलो अब आगे मल्ट-, करते हैं। देखो अब इन दोनों का क्या करो, आपस में गुणा कर दो। गुणा मतलब दो ब्रैकेट का कैसे गुणा करते हैं ये आपको अच्छे से आ गया होगा अब, है ना। तो अब इसका जल्दी से गुणा करके बताइए मुझे, ठीक है। तो देखो x का x में करेंगे एक्स स्क्वायर हो जाएगा बेटा, है ना, प्लस फिर x का 29 में करेंगे 29x हो जाएगा, प्लस प्लस तीन एक्स हो जाएगा, है ना, तीन का इसमें x में करेंगे प्लस ट्वेंटी नाइन इंटू थ्री हो जाएगा, बराबर तीन सौ साठ हो जाएगा। बताओ, देखो आई बात समझ में, जल्दी से बताओ, ठीक है। नोट डाउन करो इसको जरा जल्दी से और इसका गुणन करके मुझे एक बार बताइए क्या आ रहा है, गुणा करके जल्दी बताओ। देखो उनतीस और तीन, इनको तो हम जोड़ देंगे, ये तो हो जाएगा हमारा बत्तीस। क्या हो जाएगा ये? बत्तीस हो जाएगा। अब इसका गुणा करेंगे और 360 को इधर ले आएँगे। हम क्या करेंगे? इन दोनों का मल्टीप्लाई करेंगे पहले ट्वेंटी नाइन इंटू थ्री तो ट्वेंटी नाइन इंटू थ्री कर लें। देखो ट्वेंटी नाइन इंटू थ्री भाई नौ तीस सत्ताईस का सात हाथ से लगा बेटा दो और तीन दूनी छः सात आठ, है ना? सात आठ, तीन दूनी छः सात आठ, नौ तीस सत्ताईस का सात, तो एट्टी सेवन आ गया। कितना आ गया? एटी सेवन, और ये कितना आ गया? थर्टी टू। तो एक्स स्क्वायर प्लस ये कितना हो गया? Thirty two x plus eighty seven minus इधर तीन सौ साठ लेके आएँगे, बराबर ज़ीरो हो जाएगा। बराबर क्या बचेगा बेटा? ज़ीरो बचेगा, है ना? तो देखो उधर तो बराबर हमारा ज़ीरो आ गया, ठीक है। अब 87 को क्या करेंगे आप? माइनस कर देंगे, किसमें से? 360 में से। जब 87 को आप माइनस कर दीजिए अब यहाँ पे जल्दी से, भाई देखो एक्स स्क्वायर प्लस बत्तीस एक्स माइनस, इसको माइनस करेंगे, देखो 80 घटा दो पहले तो सीधे सीधे, 80 घटाओगे तो कितने बचेंगे? 200, 280 बचेंगे। 280 में से सात और घटा दो तो दो सौ तिहत्तर, two seventy three, two seventy three बराबर ज़ीरो, टू सेवन थ्री बचेंगे ना, है ना, टू सेवेंटी थ्री बच गए। देखो अब ये आगे हमारी क्या quadratic equation, यही निकल आई हमारे पास quadratic equation. ये आपका देखो अकॉर्डिंग टू अभी के अकॉर्डिंग हमारा ये आंसर है। अगर ऑप्शंस में अगर मैं देखूँ कि मुझे अगर सिर्फ रिप्रेजेंट करनी होती क्या, एक्स स्क्वायर प्लस बत्तीस एक्स माइनस दो सौ तिहत्तर, ये ऑप्शन नंबर बी आपका राइट आंसर है अभी के अकॉर्डिंग। लेकिन अभी प्रश्न यहीं पे खत्म नहीं होता, बुक में तो यहीं पे खत्म है। अगर बेटा बुक देखोगे ना उठा के तो यहीं पे खत्म है, आगे सॉल्यूशन ही नहीं दिया। लेकिन हम पूरा सॉल्यूशन करेंगे क्योंकि पूरा हमारा सीखना हक है। अगर हम पूरा नहीं सीखेंगे, पूरा नहीं करेंगे तो अधूरी नॉलेज रहेगी, और अधूरी नॉलेज क्या होती है आपकी? घातक होती है। भाई देखो अधूरी नॉलेज ना हमेशा कहीं ना कहीं गिरा देती है, डुबा देती है, तो ऐसा नहीं करना है। अधूरा ज्ञान बिल्कुल नहीं लेना, पूरा ज्ञान लेंगे। पूरा कैसे लेंगे? जब तक पूरी वीडियो नहीं देखेंगे तब तक पूरा ज्ञान नहीं मिलेगा। तो पूरा वीडियो देखेंगे, और पूरा वीडियो कब होगा हमारा? जब प्रश्न भी पूरा हो जाएगा। चलो फिर स्टार्ट करते हैं आगे। देखो अब क्या करना है हमें, दो सौ तिहत्तर, दो सौ तिहत्तर के गुणनखंड करिए कुछ इस तरीके से कि जोड़ने घटाने पे हमारा बत्तीस आ जाए और माइनस करने पे क्या मतलब गुणा करने पे दो सौ तिहत्तर आए। अब इसके लिए हमने क्या सिखाया आपको? इसके लिए हमने सिखाया भाई एक काम करो, रफ में कहीं पे इनके गुणनखंड करके देख लो, दो सौ तिहत्तर, ठीक है, अब देखो दो से तो कटेगा नहीं क्योंकि पीछे क्या है हमारा, एक ऑड डिजिट है। कैसी है? एक ऑड डिजिट है। तो तीन से काटते हैं भाई, तीन से काट लो भाई, तीन नाम सत्ताईस और तीन एकम तीन, है ना। फिर तीन से कटेगा क्या? तीन तीन नौ नहीं कटेगा, तीन से नहीं कटेगा, सात से कट जाएगा। देखो सात एकम सात, सात तीन इक्कीस, है ना। अब क्या कटेगा? तेरह से ही कटेगा क्योंकि तेरह क्या है, एक अभाज्य संख्या यानी कि प्राइम नंबर है। तो अब देखो सात दूनी हो गया हमारा, सात ती हो गया इक्कीस और तेरह। अब इक्कीस और तेरह अगर हम जोड़ें तो कितना होगा हमारा, जल्दी बताओ। ये तेरह ती उनतालीस, एक करो। देखो अब इन दोनों को अगर हम जोड़ दें, समझो समझो मेरी बात को, देखो तेरह गुणा सात ती इक्कीस, इन दोनों का गुणा तो कंफर्म है कि आपका इतना ही आएगा, है ना। इनको जोड़ के देखो जरा, हमारा बैठ रहा है कितना, हमारा बैठ रहा है भाई ये बैठेगा चौंतीस, थर्टी फोर, बट यहाँ पे क्या है बत्तीस। बात नहीं बनी, अभी हमारी बात नहीं बनी। अब देखो अब दूसरा कुछ तरीका अपनाओ, दूसरा तरीका एक और कर सकते हैं कि तेरह ती उनतालीस, उनतालीस गुणा अगर सात करेंगे तो तो इतना ही आएगा, ये तो पता है हमको, है ना, ये तो पता है। अब उनतालीस में अगर जोड़ेंगे सात तो भी बत्तीस से ज्यादा हो जाएगा। अगर हमने घटा दिया यानी उनतालीस माइनस सात कर दिया तो बत्तीस बचेगा, और यही तो मुझे चाहिए था, यही चाहिए था ना, यही चाहिए था, बिल्कुल यही चाहिए था। तो अब गुणनखंड क्या आ गए, गुणनखंड हमारे निकल के आए कितने, सात और उनतालीस। ठीक है, तो सात और उनतालीस का कर लो भैया हिसाब। ठीक है, अब देखो क्या करो अब जल्दी से, एक्स स्क्वायर प्लस उनतालीस, देखो प्लस का बत्तीस है इसलिए प्लस का उनतालीस लिखेंगे, उनतालीस एक्स माइनस का सात एक्स, ठीक है, माइनस का दो सौ तिहत्तर बराबर जीरो। ठीक है, समझ आई बात। अब यहां से ले लो x को बाहर, तो x जब बाहर आएगा तो x प्लस उनतालीस बचेगा। यहां से ले लो माइनस का सात कॉमन, ठीक है, तो क्या बचेगा, x प्लस उनतालीस बचेगा। भाई यहाँ पे है क्या, यहाँ क्या छुपा है, यहाँ सात और उनतालीस तो छिपा है, है ना, बराबर जीरो। अब देखो x प्लस उनतालीस और x माइनस सात ये बचा बराबर जीरो। अब दोनों को एक एक बारी क्या करो, बराबर जीरो के रख लो। तो इसको बराबर जब जीरो के रखोगे तो माइनस का उनतालीस मिलेगा और इसको बराबर जीरो के रखोगे तो x बराबर सात मिलेगा। पर एज कभी ऋणात्मक हो सकती है, कभी देखी आपने कि भाई वो माइनस चार साल का है, बताओ जरा, नहीं देखी ना। तो एज ऋणात्मक नहीं हो सकती। तो जब एक ऋणात्मक नहीं होगी तो कैसी होगी, धनात्मक होगी। और धनात्मक एज क्या है यहाँ पे हमारी, सात है। तो x की वैल्यू क्या है बेटा यहाँ पे, सात। तो x बराबर सात ले लेते हैं, ठीक है। तो x बराबर सात, तो हमारी प्रेजेंट एज आ गई, देखो प्रेजेंट एज आ गई, ये क्या है, x बराबर सात, तो वर, वर्तमान आयु present age of Rohan, Rohan की वर्तमान आयु आ गई भैया कितनी, सात वर्ष। और अगर माँ की निकालें तो mother age, mother age, mother age कौन सी, प्रेजेंट एज, प्रेजेंट एज देखो कितनी हो गई भाई, प्रेजेंट एज हमने क्या मानी थी, x प्लस छब्बीस, यही मानी थी। X का मान कितना है, सात प्लस छब्बीस, अब सात में जरा छब्बीस जोड़ दो, क्या कर दो, छब्बीस जोड़ो, ये छत्तीस क्यों लिख दिया, छब्बीस, छब्बीस जोड़ेंगे तो देखो क्या होगा, छब्बीस में चार इधर आ गया, चार तीन तीस हो गया, तीन तीन तैतीस हो गया, thirty three, thirty three year old, कितनी वर्ष की हो गई, तैतीस वर्ष की हो गई उसकी माँ। अब देखो वो सात साल का था, अब सात साल से छब्बीस साल ज्यादा हो गई तो कितनी हो गई, तैतीस साल हो गई। क्लियर है बात, तैतीस साल की उम्र हो गई। अब से तीन साल बाद देख लो, अब से तीन साल बाद कितने के ये हो जाएगा दस साल का और ये हो जाएगी छत्तीस साल की, और छत्तीस का और दस का आपस में गुणा करोगे बेटा तो आपको क्या मिलेगा, तीन सौ साठ ही तो मिलेगा, है ना, यही मिलेगा ना भाई। तीन साल बाद अगर हम देखें, तीन साल बाद की एज, तो ये देखो कितनी हो जाएगी, ये हो जाएगी छत्तीस, ये तो हो जाएगी हमारी दस और ये हो जाएगी हमारी कितनी, छत्तीस। और जब इन दोनों का क्या करोगे आप, आपस में गुणा करोगे तो कितना मिलेगा, तीन सौ साठ मिलेगा। बात आ गई हर तरीके से क्लियर है ना, बात हर जगह हर तरीके से फुलफिल हो गई हमारी, सारी कंडीशन फुलफिल हो गई, सारी चीज करके दिखा दी आपको। अब होता है प्रश्न खत्म। अब भी आपको छोड़ना नहीं है वीडियो को, डटे रहना है, बने रहना है लाइव हमारी क्लास के अंदर, क्योंकि अभी आपने सिर्फ क्या सीखा, अभी तो सिर्फ एक क्वेश्चन बनाना और फैक्टर सीखा है। अभी इस चैप्टर में और भी बहुत सारी चीजें हैं, और भी बहुत सारी चीजें पढ़ेंगे, है ना। तो पहले अब आपने देख लिया ना कैसे करना है क्वेश्चन। अब एक बार एक काम करो, जल्दी से नोटपैड को उठाओ और बिना देखे बगैर देखे एक बार क्वेश्चन लगाओ अपने से, ठीक है, जब तक मैं हम दूसरा वीडियो या दूसरा क्वेश्चन स्टार्ट करते।